Hi everyone, my name is Alok and welcome to Amplify Learning. So आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक java program जो कि बेस्ड होने वाला है प्रॉनिक नंबर्स के ऊपर। सो pronic number क्या होते हैं एंड इसका प्रोग्राम हम कैसे बनाएंगे, तो चलो इस वीडियो में देखते हैं। So the question is, write a program to input a number and check and print whether it is a pronic number or not. Means हमें यूज़र से एक नंबर इनपुट कराना है एंड चेक करना है कि वो नंबर pronic number है कि नहीं। अब pronic number होते क्या हैं? So a pronic number is a number which is the product of two consecutive integers. तो एक pronic number ऐसा नंबर होता है जो किन्हीं दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का प्रोडक्ट हो। लाइक फॉर एग्जाम्पल जैसे ट्वेल्व होता है तो ट्वेल्व को we can write as the product of three into four. So three and four, देखो एक के बाद एक आने वाले नंबर्स हैं, तो थ्री एंड फोर का प्रोडक्ट अगर हम निकालें तो वो क्या आ जाएगा, twelve. So we can say that twelve is a pronic number. इसी तरह अगर आप देखो ट्वेंटी को, so twenty can be the product of four into five. Four into five करने पे हमें क्या मिलता है, ट्वेंटी। फोर एंड फाइव क्या है, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं, तो ट्वेंटी भी क्या हो जाएगा, एक pronic number. तो ऐसे वो सारे नंबर्स जिनको हम ऐसे फैक्टर्स में ब्रेक कर सकें जो फैक्टर्स कैसे हों, कॉन्जिक्यूटिव, तो ऐसे नंबर्स को हम बोलते हैं प्रॉनिक नंबर्स। अब ये निकालेंगे कैसे, हम ये चेक कैसे करेंगे कोई नंबर प्रॉनिक है कि नहीं। तो मान लो यूज़र ने हमको एक नंबर इनपुट दिया एन में, ठीक है, एन में मान लो यूज़र ने हमें एक इनपुट दे दिया। सो हम क्या करेंगे, हम एक लूप चलाएंगे फ्रॉम वन टू एन, ठीक है, एन से एक कम तक ही चलाएंगे तो n minus one. So from one to n minus one हम एक लूप चलाएंगे एंड चेक करते रहेंगे if any I multiply by I plus one is equal to n. हम चेक करेंगे that if any आई, मतलब आई की जो भी वैल्यूज होंगी one two three four five, so वो नंबर मल्टीप्लाई बाय उसके आगे का एक नंबर, क्या ये दोनों मल्टीप्लाई होके हमें एन दे रहे हैं। लाइक फॉर इंस्टेंस अगर हमें ट्वेल्व के लिए चेक करना होगा तो हम वन से लेकर ट्वेल्व तक लूप चलाएंगे एंड चेक करते रहेंगे that one into two, two into three, three into four, क्या किसी कॉम्बिनेशन के लिए हमें क्या वो नंबर मिल रहा है। तो अगर किसी भी कॉम्बिनेशन के लिए हमें ये नंबर मिल रहा है, मीन्स अगर ये कंडीशन ट्रू हो रहा है तो ये कंडीशन ट्रू होने का मतलब that n is a pronic number. So हम प्रिंट कर देंगे that n is a pronic number. So ये था लॉजिक। चलो अभी इसको देखते हैं कि इसका प्रोग्राम हम कैसे बनाएंगे। सो, यहाँ पे मैंने बना लिया प्रॉनिक नाम से एक क्लास एंड इस क्लास के अंदर हमने मेन फंक्शन बनाया है। मेन फंक्शन के अंदर हमने क्या किया है, स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना के हमने यूज़र से एक नंबर को इनपुट करा लिया है। अब इस नंबर को इनपुट कराने के बाद हमें क्या करना है, इसे चेक करना है कि ये pronic number है या फिर नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम एक लूप चलाएंगे वन से लेके एन माइनस वन तक। So we will write for Int i is equals to one, one से लेके n minus one तक हमें लूप चलाना है। So i less than equal to n minus one, चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हो या फिर आप सीधे सीधे बस लिख दो i less than n, means n से एक कम तक लूप चले गए। Then last में i plus plus, ठीक है, तो ये हो गया। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, इसके अंदर we have to check that if i multiply by any i plus one, bracket में i plus one, means i multiply by i plus one, means कोई भी केस के लिए, जैसे one into two, two into three, कोई भी पर्टिकुलर केस के लिए अगर हमें ये मिल जाता है इक्वल टू एक्चुअल हमारा जो नंबर है n, उसके इक्वल अगर ये मिल जाता है तो n हमारा क्या हो जाएगा, pronic number. तो हम यहाँ से बाहर निकल आएंगे। So we will break from here, so we will write break. अब हम ये चेक कैसे करेंगे कि हमें एक भी बार ये कंडीशन मिला था कि नहीं मिला था, तो ये चेक करने के लिए हम एक फ्लैग वेरिएबल का यहाँ पे यूज़ करेंगे। सो, हम शुरुआत में एक फ्लैग वेरिएबल ले लेते हैं, int flag is equal to zero, और शुरुआत में इस फ्लैग वेरिएबल का वैल्यू हम दे देते हैं ज़ीरो। अब ये फ्लैग वेरिएबल बेसिकली सिर्फ ये चेक करने के लिए है कि आपको एक्चुअल में ऐसा कोई केस मिला था कि नहीं मिला था i into i plus one वाला। तो इसको चेक करने के लिए हम एक फ्लैग वेरिएबल ले लेते हैं जिसका वैल्यू हम शुरुआत में ज़ीरो दे देंगे। Then अगर यहाँ पे हमें ये केस मिल जाता है if i into i plus one, ये वाला केस अगर मिल जाता है तब हम फ्लैग का वैल्यू क्या कर देंगे, flag is equal to one, तब हम फ्लैग का वैल्यू बदल देंगे एंड फ्लैग का वैल्यू क्या कर देंगे वन। सो इससे देखो हमें क्या फ़ायदा होगा। Then loop के ख़त्म होने के बाद में हम लास्ट में यहाँ पे लिख सकते हैं if flag is double equal to one, means अगर फ्लैग का value double equal to one है, मीन्स ये वाला कंडीशन अगर एग्जीक्यूट हुआ था तभी तो देखो फ्लैग का वैल्यू वन होगा, अदरवाइज फ्लैग का वैल्यू क्या रहेगा जीरो। सो अगर ये कंडीशन रन हुआ, मीन्स अगर हमें कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का प्रोडक्ट n के बराबर मिला, मीन्स अगर n pronic है तभी तो फ्लैग का वैल्यू वन होगा। सो, अगर फ्लैग का वैल्यू वन है, so we will simply print system dot out dot println n is a pronic number, ठीक है। एंड एल्स अगर ऐसा नहीं है, so we will write that n is not a pronic number, n is not a pronic number. So double quote चाहिए था, सो यस, सो ये हो गया हमारा प्रोग्राम कंप्लीट। सो अभी इसको रन करके देखते हैं। So compiled, no syntax error, and अभी इसको रन करते हैं। सो, अब यहाँ पे अगर हम वैल्यू दे के देखें लाइक ट्वेल्व, सो ट्वेल्व तो एक pronic number होता है, so twelve is a pronic number. एक और इनपुट दे के देखते हैं यहाँ पे लाइक ट्वेंटी, ट्वेंटी भी एक pronic number होता है, so twenty is also a pronic number. And अभी एक दूसरा कोई नंबर दे के देखते हैं जो प्रॉनिक नहीं होता है, like hundred, so hundred is not a pronic number. So यहाँ पे हमारा प्रोग्राम एकदम करेक्टली वर्क कर रहा है। सो I hope आपको ये प्रोग्राम अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।